Classrooms को आमतौर पर इंस्टीट्यूशनल warehouses कहा जाता है। ये इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम इस चीज़ का ख्याल नहीं रखते कि कितने बच्चों को कितने बड़े क्लासरूम में बैठना है। ये बहुत ज़रूरी है कि जब हम स्कूल ईयर का आगाज़ करें तो ये देखें कि हमने एक जो जमात है उसके कितने सेक्शंस बनाने हैं और उन सेक्शंस में कितने स्टूडेंट्स जो हैं वो अकोमोडेट हो सकते हैं। इसका जो है वो दारोमदार क्लासरूम साइज के ऊपर होता है और इसका दारोमदार जो है वो हमारी वेदर कंडीशंस के ऊपर होता है। बाज़ औक़ात जिन मुल्कों में गर्मी बहुत होती है वहाँ अगर हम लार्ज क्लासेस जो हैं वो रखते हैं जहाँ पर 35 या 30 से ज़्यादा स्टूडेंट्स एक क्लास में बैठे होते हैं तो जाहिर है कि वहाँ पर इफेक्टिव टीचिंग एंड लर्निंग नहीं हो सकती। इस इसीलिए यहाँ पर हम कहते हैं कि जो क्लासरूम है वो एक वेयर हाउस बन गया है जहाँ पर हम जो है वो चीज़ों को डालते चले जाते हैं और ये नहीं देखते कि आया कि कंडीशंस जो हैं are they ripe for effective teaching and learning. तो जहाँ बच्चे जो हैं वो ओवर हीटेड कंडीशंस में बैठेंगे तो वहाँ वो तवज्जो नहीं दे सकते। सिमिलरली अगर बच्चे बेहद ठंड में बैठेंगे तो फिर भी वो तवज्जो नहीं दे सकते। तो ये जानना बेहद ज़रूरी है कि हम ऐसा क्या एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, ऐसी क्या फिजिकल डायमेंशंस प्रोवाइड कर रहे हैं जहां पर स्टूडेंट्स बैठे हैं। तो इस चीज़ को जानना बेहद ज़रूरी है कि आपकी जो स्कूल की बिल्डिंग है और आपने उसमें जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्लासरूम्स की है उसमें कितने बच्चे अकोमोडेट हो सकते हैं और हम जो हैं वो लार्ज क्लास किसको कहते हैं, एक क्लास में मैक्सिमम कितने बच्चे होने चाहिए। और इसमें ये बहुत ज़रूरी है कि इसका हम जो तयन है वो स्कूल ईयर के आगाज़ में ही कर लें। And it again varies from class to class, from age to age. So it is the right of the student to sit comfortably in the classroom. और स्कूल्स जो हैं they have no right to snatch that feeling from students that he or she feels insecure in the classroom and feels uncomfortable. So it is extremely important to focus on this dimension of management. जैसा कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं कि it's a huge class और इसमें स्टूडेंट्स जो हैं वो बहुत क्लोजली बैठे हुए हैं एक दूसरे के साथ और यहाँ पर जो इफेक्टिव टीचिंग एंड लर्निंग है that can be compromised. वो इसलिए क्योंकि अगर बहुत गर्मी है या बहुत बाहर शोर है या पंखा जो है वो सिर्फ क्लासरूम में एक ही है और बच्चों को प्रॉपर हवा नहीं आ रही है या इतनी ठंड है और खिड़कियां खुली हैं कि हवा के सर्द हवा के फराटे अंदर आ रहे हैं, तो स्टूडेंट्स जो हैं वो क्लासरूम या टीचिंग के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कर ही नहीं सकते। So weather conditions are important and they have become a very important part of the physical dimension of the classroom.
इसलिए टीचर्स के लिए और स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए बेहद ज़रूरी है कि वो ये देखें कि वो स्टूडेंट्स को कहाँ बिठा रहे हैं। इसलिए चंद चीज़ों का ख्याल रखें। पहले तो ये सवाल करें कि are these adequate situations for learning. For example, अगर तो खिड़कियां इतनी हैं कि हवा आ रही है, so of course it is an inadequate situation for learning. बहुत ज्यादा हवा से जो कागजात हैं, जो स्टूडेंट्स के सामने मटेरियल्स पड़े होते हैं, वो उड़ जाते हैं and the concentration point drops down. So it is extremely important to consider whether the situations are adequate for learning. इसके साथ साथ ये देखना बहुत जरूरी है क्या स्पेसिफिक कंडीशंस में लर्निंग पॉसिबल भी है कि नहीं, क्योंकि बाज़ औक़ात अगर एक पंखा चल रहा है या जो कमरा है वो तारीक है और प्रॉपर लाइटिंग नहीं है, तो फिर भी जो टीचिंग एंड लर्निंग है that will be compromised. So this is very important, that is learning possible under specific circumstances. इसके अलावा ये जानना बहुत जरूरी है क्या कि अगर आपने स्टूडेंट्स को छोटे से कमरे में बिठा दिया है और स्टूडेंट्स की तादाद ज्यादा है, तो फिर you can not expect the display of appropriate behaviours, because of course students will feel uncomfortable and because of the discomfort they will display odd behaviours. तो फिर आप उनसे बेहतर रवैये की तवक्को कर ही नहीं सकते। That is why physical dimension is very important. और ऐसे माहौल में students and teachers can not cooperate with each other. अगर एक छोटे से कमरे में पचास तालिब इल्म बैठे हैं तो टीचर की आवाज पीछे नहीं जाएगी, पीछे बैठा हुआ तालिब इल्म टीचर को आगे देख नहीं सकता, ब्लैक बोर्ड पे लिखी हुई चीज नहीं सही तौर पे पढ़ी जाती। So the teaching and learning conditions will compromise. So please make sure that you do not make your classroom institutional warehouses.